हेलो दोस्तों, अगर आप python कोडिंग में बिगिनर हैं, आप python अभी अभी सीख रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। मैं आपको बताऊंगा बहुत ही इजी वे में किस प्रकार से python में calculator की कोडिंग की जाती है। जी हाँ दोस्तों, python में calculator बनाने के लिए सबसे सिंपल कोडिंग मैं आपको आज सिखाऊंगा, ध्यान से देखिएगा। तो वीडियो आने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो चलिए सीखते हैं किस प्रकार से python में calculator की कोडिंग हम करते हैं। Thank you very.
इस प्रकार से आपको python का एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ पे जहाँ पे कर्सर है वहाँ से हम एक कोडिंग को रन करेंगे और हम सीखेंगे calculator की कोडिंग किस प्रकार से की जाती है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है प्रिंट, जिसको हमें प्रिंट कराना है। जैसे हम इसको रन करेंगे तो वो चीज़ें पहले से लिखी हुई आ जाए, यानी वो हमसे पूछेंगी, बोलेंगी, हमसे ऑर्डर मांगेगी। देखिए हम कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है print, P R I N T, print, और ब्रैकेट बना देना है। ब्रैकेट के अंदर लगाना है डबल इन्वर्टेड कॉमा, उसके बीच में जा जाके लिखना है select the number to operation, और यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए ऑपरेशन के लिए एक गैप लगाना है, लिखना वन या टू या थ्री या फोर, या का मतलब है ऑब्लिक। तो यहाँ पे आपको लिखना है प्रिंट, प्रिंट, फिर आपको ब्रैकेट के अंदर लगाना है double inverted comma, select the number to operation, one two three four में से कोई चुनना है। अब फोर के बाद लास्ट पे आपको कोलोन लगाना है दोस्तों, इसको ना भूलें। इसके बाद आपको क्या करना है, लास्ट में क्लिक करके ब्रैकेट के बाहर क्लिक करके इंटर मार देना। अब ये सारी चीजों को प्रिंट करना है, है ना। क्या प्रिंट करेगा, प्रिंट करेगा प्रिंट, ब्रैकेट के बीच में गए डबल इन्वर्टेड कॉमा लगा दिए। आप इसको कॉपी भी कर सकते हो, python में एक बहुत अच्छी चीज बताई गई है, आप इसको कॉपी भी कर सकते हो। इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, चाहो तो शिफ्ट बटन से आप चाहो तो सिलेक्ट कर सकते हो और कंट्रोल सी कर दो, देखिए क्योंकि हमें ये बार बार काम आएगा। प्रिंट, यहाँ पे प्रिंट लिखने के बाद आपको लिखना है ब्रैकेट के अंदर प्रिंट, और ब्रैकेट के अंदर आप लिखोगे वन पॉइंट, यानी कि एक दशमलव लगा देंगे, फुल स्टॉप, और लिखेंगे ऐड, यानी कि वन नंबर आप प्रेस करोगे तो ऐड होना चाहिए। फिर आप कंट्रोल वी करोगे फिर आ जाएगा टू, फिर पॉइंट आप लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे सब्ट्रैक्शन, सब्सट्रैक्शन, उसके बाद आप फिर लिखोगे कंट्रोल वी करोगे, उसके बाद हमको लिख देना है यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लाई, उसके बाद यहाँ पे लास्ट पे हम लिख देंगे four number, divide. Calculator के लिए इन्हीं चीजों की आवश्यकता पड़ती है। वन नंबर आप प्रेस करेंगे, जैसे आप इसको रन करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा select the number to operation, इनमें से ये चीजें प्रिंट होगी। Select the number to operation ये प्रिंट होगा, और यहाँ पे प्रिंट होगा आपका वन दबाओगे तो ऐड के लिए, टू दबाओगे टू फॉर सब्ट्रैक्शन के लिए, थ्री रहेगा मल्टीप्लिकेशन के लिए और फोर रहेगा डिवाइड के लिए। इनमें से कोई एक नंबर का हम चुनाव करेंगे, वही चीज ऑपरेट होगी। इसके बाद हमको यहाँ पे लिख देना है ऑपरेशन, ऑपरेशन की स्पेलिंग ध्यान से लिखना है। फिर आपको दबाना है बराबर, बराबर लगाना है इनपुट, क्योंकि ये इनपुट मेथड है, यानी हम कोई चीज को इनपुट करेंगे तब उसका रिजल्ट आएगा। तो इनपुट करने के लिए ये चीजें छप कर नहीं आएगी, जो ब्रैकेट के अंदर होगा और डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वही चीज छप कर आएगी, यानी वही चीज प्रिंट होगी। यहाँ पे लिख दे, लिख देना है आपको select the number to perform, ऐसे हमने लिख देते हैं। लिख देने के बाद आपको यहाँ पे याद रखें डबल यहाँ पे कोलोन, कोलोन लगाना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपको इंटर दबा देना है, ये लग दे। इतना बहुत इतना इजी आसानी से आपको बना लेना है। अब लिखना है यहाँ पे आपको इफ, यदि इफ ऑपरेशन दो बार बराबर लगाना है, इफ ऑपरेशन एक, अगर वन नंबर दबता है और हमको यहाँ पे ये लगा लेना है ये, अगर ऑपरेशन, अगर इफ ऑपरेशन वन, अगर कोई वन को प्रेस करता है तो क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए नम वन, नम वन लिख देते हैं, बराबर लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं इनपुट, नम वन मतलब नंबर वन, पहली संख्या, इनपुट यहाँ पे लिखना है कि अब नम वन क्या है, यहाँ पे एक वेरिएबल है जहाँ पे हम इस डेटा को स्टोर करेंगे। ये जो भी आप देख रहे हैं, ये जो ऑपरेशन आप देख रहे हैं, ये भी एक वेरिएबल है, इसमें ये चीजें स्टोर है। इफ ऑपरेशन में ये चीज स्टोर है, जैसे हम वन दबाएँगे तो उसको कॉल कर देगा, इस एड को कॉल कर देगा, ये काम करने लगेगा। और इसके नीचे ये स्टोर कर दिया गया है नम वन, मतलब एक नंबर वन एक स्टोर बना, स्टोरेज बनाई गई है, उस स्टोरेज को हम वेरिएबल कहते हैं प्रोग्रामिंग के हिसाब से। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इसको वेरिएबल कहा जाता है, जो एक स्टोर है, स्टोरेज बनाया जाएगा। तो हमने एक डेटा को स्टोर करने के लिए नाम दिया है नम वन, मतलब नंबर वन। नंबर वन आप दबाओगे तो यहाँ पर लिख कर आएगा आपको enter the first number, enter the फर्स्ट नंबर ये आ गया और फिर बाद में वो कुछ भी हो, enter the number first, enter the first number और वो कुछ भी हो, मतलब कुछ भी, मतलब डबल जो आपको यहाँ पे डॉट दिख रहा है ना कोलोन, मतलब कुछ भी हो, कोलोन का मतलब यही है। उसके अलावा फिर आप इंटर करोगे, यहाँ पे लिखोगे नम टू, फिर बराबर यहाँ पे भी लिखोगे इनपुट, ब्रैकेट के अंदर चले गए, डबल इन्वर्टेड कॉमिक लिखोगे enter the, enter the second number और वो कुछ भी हो, मतलब कोलोन लगा देना है। फिर मान लो कि हमने दो अंकों का बनाना है, बना तो हम बहुत ज़्यादा सकते हैं। नॉर्मली अभी बेसिक थ्योरी के लिए हम आपको ए, बहुत ही सॉफ्ट वे में हम आपको calculator की प्रोग्रामिंग सिखा रहे हैं। इसके अलावा आपको लिख देना है यहाँ पे प्रिंट। अब ये दोनों नंबर जब से आप डालेंगे तो प्रिंट क्या होगा, रिजल्ट निकलेगा P R I N T. ये जैसे फर्स्ट नंबर को सेकंड नंबर को जब हम ए, ए, डालेंगे तो प्रिंट क्या करेगा, सिस्टम उसको कैलकुलेट करेगा, मल्टीप्लाई करेगा, डिवाइड करेगा, वो अपने हिसाब से तय कर लेगा उसे क्या करना है, पर हमको पूरी कोडिंग बनानी पड़ेगी। फिर आप प्रिंट लिखने के बाद डबल ब्रैकेट बनाएंगे, ब्रैकेट के अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा, फिर लिखेंगे योर आंसर इज, फिर आप थोड़ा स्पेस लगा देना क्योंकि यहाँ पे आंसर आएगा। और फिर आप चाहे तो इस डबल इन्वर्टेड कॉमा के बाहर निकल के आपको प्लस लगाना है, याद रखना ब्रैकेट के बाहर नहीं निकलना है। फिर आपको प्लस लगा देना है। प्लस लगाने के बाद आपको यहाँ पे फिर से मैं मिटा कर लिख रहा हूँ ताकि आप समझ सके, प्रिंट लिख देना। प्रिंट के बाद डबल ए ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा, उसके अंदर लिखोगे आप योर आंसर इज और स्पेस लगा दोगे। फिर आप ब्रैकेट के अंदर ही रहोगे, डबल इन्वर्टेड कॉमे के राइट साइड जाके और ब्रैकेट के अंदर आपको लिख देना प्लस, फिर लिख देना आपको एस टी आर, फिर आपको ये कोष्ठक देना है, फिर आपको लिखना इंट। इंट मतलब होता है इंटीजर नंबर, जिस जब नंबर को कॉल किया जाता है यानी कि नंबर जहां पे रखेंगे हम उसको इंटीजर कहते हैं, स्ट्रिंग वैल्यू हो जाती है। एस टी आर से होती है स्ट्रिंग वैल्यू और इंटीजर हो जाता है आई एन टी से, इसका शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है। तो हम क्या करते हैं, इंटीजर वैल्यू मतलब कि नंबर को उठाना है इसलिए हम इंट कर रहे हैं, मतलब इंटीजर उठा रहे हैं अपन, तो इंट। फिर आप ए, ब्रैकेट लगाएंगे, ब्रैकेट लगाने के बाद आपको लिखना है नम वन, यानी कि यहाँ पे नंबर को कॉल किया जाएगा। फिर आप इसे ब्रैकेट को, ब्रैकेट के बाहर आप निकल जाएंगे। ब्रैकेट के बाहर निकलने के बाद आपको यहाँ पे प्लस लगा देना है। प्लस लगाने के बाद आपको फिर से इंटीजर देना है, फिर आपको ब्रैकेट लगाना है और यहाँ पे लिखोगे नम टू, फिर यहाँ पे तीन बार ब्रैकेट आप लगा दें। बस ये एक इजी मेथड हो जाता है।
प्रिंट फिर योर आंसर इज करने के बाद फिर आपको यहाँ पे डबल इंवर्टेड कॉमा के बाद आपको प्लस लगाना है। इसके बाद आपका एस टी आर होगा, एस टी आर मतलब स्ट्रिंग वैल्यू, और फिर बाद में यहाँ पे एक ब्रैकेट लगेगा, यहाँ पे इंटीजर वैल्यू रहेगी। फिर आपका एक ब्रैकेट के अंदर ये नम वन रहेगा, नम वन के बाद एक प्लस रहेगा, क्योंकि नम वन और नम टू को यानी इंटीजर वैल्यू, यानी इंटीजर मतलब ये पहली संख्या, यहाँ पे नंबर वन क्या है, पहली संख्या, यानी इंटीजर वैल्यू मतलब कि नंबर, नंबर कौन सा, पहला नंबर और दूसरा नंबर को हमको प्लस कराना है, इसलिए बीच में लिखा। इसको आप कॉपी कर लीजिए, ऐसे करके सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिए और फिर आप नीचे जाइए, इसके बाद पेस्ट कर दीजिए, फिर नीचे जाइए, फिर आप इसको पेस्ट कर दीजिए, फिर नीचे जाइए, फिर इसको पेस्ट कर दीजिए। ऐसा करने के बाद आपको मिलेगा ये सभी सेम हो गया, एक ने कोडिंग लगा दी। अब आपको यहाँ पे ऑपरेशन टू कर देना है, बटन नंबर दो यहाँ पे जो आपने लिखा सब्ट्रैक्शन के लिए बटन नंबर दो, तो सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ पे आपको माइनस कर देना है। फिर तीसरा दिया है मल्टीप्लिकेशन, तो तीसरा नंबर दबाना है, तो ये थर्ड ऑपरेशन को थर्ड कर देंगे। और यहाँ पे हम मल्टीप्लिकेशन के लिए कीबोर्ड से स्टार बटन दबाते हैं, राइट साइड में जो calculator बटन होता है वहीं पे मौजूद रहता है। और सबसे लास्ट में दबाना है हमको फोर नंबर, चार नंबर। चार नंबर दबाने के बाद आपको यहाँ पे ये जो दिया हुआ है यहाँ पे हमको डिवाइड कर देना है। तो देखो हमने बना लिया, ये फर्स्ट नंबर लिखा था हमने कि वन फॉर एड के लिए है, तो देखो ऑपरेशन वन, पहला बटन दबाते हैं तो ये ऐड करने लगेगा पहला नंबर दूसरे नंबर को। दूसरा नंबर सब्ट्रैक्शन के लिए, तो यहाँ पे हम सब्ट्रैक्शन मतलब माइनस के लिए हमने लगा दिया है कि पहली संख्या दूसरी संख्या के बीच माइनस होगा। जब बटन दो दबेगा तो ये अपने आप ये प्रोग्राम रन होने लगेगा। और फिर मल्टीप्लिकेशन के लिए तीसरा बटन जो है दबाना है, तो ये सब लिखकर अपने आप आएगा। पहला नंबर बताइए, दूसरा नंबर बताइए, और जैसे आप इंटर मारोगे ना तो ये पहले नंबर दूसरे नंबर को इंटू कर देगा, क्योंकि आपने दे रखा है। ऐसे चौथे के लिए भी डिवाइड के लिए आपने फोर नंबर प्रेस करना है, तो फोर नंबर को ऑपरेट करेगा। इस पे लिखा हो यदि ऑपरेट होता है चार नंबर, इफ ऑपरेशन बराबर होता है फोर, बराबर यहाँ दो बार लगा, ध्यान रखना। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे ये पहले नंबर दूसरे नंबर को डिवाइड करेगा। चलो इस प्रोग्राम को हमको रन करना है। याद रखना रन करने के लिए आपको F5 बटन को प्रेस करना पड़ता है, F5 बटन को आपको प्रेस करना पड़ता है। तो जैसे आप F5 बटन को आप दबाते हैं तो इस प्रोग्राम को हमने सेव किया नहीं है, तो ये सेव पूछेगा। याद रखना जब भी आप कोई मॉडिफाई करते हो या एडिट करते हो तो ये सेव करने को बोलता है। हम इसको सेव कर देते हैं, हम इसको सेव कर देते हैं ट्रिपल सी के नाम से, और यूट्यूब चैनल ये, ये python calculator यूट्यूब इसको हम कर देते हैं इसी नाम से, और कुछ नहीं करना है, आपको ये सेव कर देना है। ये सेव करने के बाद ये देखो ऊपर आ गया है python calculator यूट्यूब।
अब हमने प्रोग्राम को पूरी तरह बना लिया है, अब हम इसको रन करेंगे। तो चलिए इसको रन करते हैं। F5 button को आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है, ये रन हो जाता है। देखिए यहाँ पर छप कर आया है जो हमने शुरू में लिखा था कि select the number to operation, तो इनमें से कोई एक नंबर चुनिए, एक दो या तीन चार। एक में है ऐड, टू में सब्ट्रैक्शन, थ्री में मल्टीप्लिकेशन, फोर में डिवाइड। तो यहाँ पे लिखा हुआ select the number to perform. अब इनमें से कोई एक नंबर चुनिए। देखिए आपने जो बताया हुआ है वही चीज ये आपको शो कर रहा है। यहाँ पे print, double inverted comma, bracket कुछ नहीं दिखेगा। जो आपने ब्रैकेट के अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमे के अंदर जो भी आपने डाला है वही चीज केवल प्रिंट करेगा। तो यहाँ पे मैं परफॉर्म करता हूँ, जैसे ऐड के लिए वन दबाना है तो मैं वन दबाता हूँ, कीबोर्ड से वन बटन मैं दबा देता हूँ। जैसे मैं वन दबाता हूँ और इंटर दबाता हूँ तो ये पूछता है enter the first button, enter the first number. जैसे मैं फर्स्ट नंबर को प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे पूछता है कि ए, किसको किसको प्लस करना है। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर तो ऐड के लिए था, तो ऐड के लिए पहला नंबर क्या दबाना है, मैं दबा देता हूँ 500। 500 के बाद मैं इंटर मारता हूँ, बोलता हूँ कि सेकंड नंबर। अब वो पूछता है सेकंड नंबर क्या, क्योंकि हमने ऑपरेशन भी लिखा है, पहले फर्स्ट नंबर पूछेगा, फिर नंबर टू, नंबर टू में सेकंड नंबर पूछेगा, उसके बाद योर आंसर इज करके ए, उसका सॉल्व जो है करके देगा हमको। हमने यहाँ पे प्रोग्राम पे पूरी मैथोलॉजी लगा रखी है। सेकंड नंबर मैं दे देता हूँ वन फाइव डबल जीरो, यानी 1500 और 500 को मैं प्लस कराऊंगा तो आंसर क्या देगा। इंटर दबाता हूँ, देखिए यहाँ पे दे रही और आंसर इज 2000। इस प्रकार से आप चाहो तो फिर से रन कर सकते हो। इसको रन करने के बाद पूछेगा, जैसे कि थर्ड नंबर देखिए मल्टीप्लिकेशन, हमको मल्टीप्लाई करना है थर्ड नंबर पे यही, तो हम यहाँ पे थ्री दबाते हैं। जैसे हम यहाँ पे थ्री दबाते हैं, थ्री दबाने के बाद आप इंटर दबाएंगे, तो इंटर दबाने के बाद वो पूछेगा पहली संख्या क्या है, तो मैं पहली संख्या अगर फोर फाइव सिक्स कर दूं और इंटर बोलेगा दूसरी संख्या क्या है, मैं one five nine eight nine कर दूं, ये दोनों का अगर मल्टीप्लिकेशन हो तो क्या आएगा आंसर। देखो बता रहा है आंसर इतना आता है seven lakh twenty four thousand five hundred eighty four. इस प्रकार से आप एक calculator बना सकते हैं जो शुरू में बिगिनर हो या फिर python सीख रहे हो, एक छोटा सा प्रोसेस है, इसको कर सकते हैं। आप पूछ रहे हैं कि इसको डिवाइड के लिए हम क्या करें, तो डिवाइड के लिए मान लीजिए डिवाइड के लिए फोर नंबर दबाना है, तो डिवाइड के लिए बोलेगा कि पहली संख्या में तो मैंने दस हज़ार बताया है, दस हज़ार में से अगर आठ हज़ार पाँच सौ जाएगा तो कितना बचेगा, वो खुद आंसर दे देगा। ये देखिए बता रहा है कि इसका आंसर इतना बचेगा। इस प्रकार से इस प्रकार से फिर आप F5 दबाते हो तो हमने डिवाइड भी कर लिया है, एक बार और डिवाइड को कर लेते हैं। फोर नंबर आप दबाएँगे, अगर बोलोगे कि मान लीजिए 125 को डिवाइड करते हैं 5 से, तो इसका आंसर कितना आएगा, इंटर मारोगे तो आंसर आएगा 25। आप करके देख लीजिए। इसके अलावा आप चाहो तो <clears throat> अब माइनस हमने सब्ट्रैक्शन नहीं किया, सब्ट्रैक्शन को भी चेकआउट कर लेते हैं। यहाँ पे सब्ट्रैक्शन के लिए ऐसा है कि अगर मान लीजिए कि पैंतालीस सौ में हम पंद्रह सौ हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, प्रोग्राम को रन करना है। रन करने के बाद यहाँ पे हमको लिखना है, पूछ रहा है सब्ट्रैक्शन के लिए दो बटन है, दो नंबर दबाएँगे। पहली संख्या की पैंतालीस सौ में ए, कितना माइनस होना चाहिए, तो पहली संख्या पूछा पैंतालीस सौ और सब्ट्रैक्शन करने के लिए दूसरी संख्या कौन सी है, दूसरी संख्या अगर पंद्रह सौ है तो आंसर क्या बचेगा, इंटर मार देखो तीन हजार बचेगा। इस प्रकार से दोस्तों सारे प्रोग्राम हमने करके देख लिए। इस प्रकार से आप calculator बना सकते हैं python में, बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया। इस वीडियो को आप दोबारा देख सकते हैं, कोई भी सवाल हो आपके जहन में आप पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you very much.